आपका स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल एक्सिलेंस वाई एपिएस पर आज हम डिस्कस करने वाले हैं जवार नवोदय विद्याले प्रिवेस परिच्छा कर्चा चेकर जो है ना सौल पीपर 210 इससे पहले मैं 2021 से 2011 तक कि सौल पीपर करा चुका हूँ यदि वो कंप्रीट करते जाना है और आपके पास कुशन नहीं लिखें तो लिखते भी जाना है तो बहुत ही जल्दी हम इसको कंप्रीट कर लेंगे लास्ट एर के सारे सौल पेपर से भी बहुत सारे कुशन आपके रिपीट हो जाते हैं जवार नवोदय विद्याले में इसलिए मै आपके पास पहुंच सके और दोस्तों भी जाए-जादा शेर जरू करें वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक जरू कर दें तो आए करते हैं कुश्चन्स को आपका जो मानसिक योगता परिच्छड होता है वो आपका चालिश नंबर के अभी चालिश नंबर काता है पहले आपकी पचास नंबर के आते दें यानि कि 50% पार्ट इसका आता है यहां पर आपको जो है न एकदम समान आकरती बतानी है कि किस चित्र की एकदम समान आकरती है वो आपको बतानी है तीन समान आकरती है और एक उससे अलग आकरती दी गई है तो वो अलग आकरती को आपको बताना है कौन सी आकरती जो है न अलग है तो question को करना प्रारम करते है, question number first, question number first का जो यहां से answer बनेगा, बो है आपका option D, इसका सही answer, question number second, question number second का जो right answer है, बो है option C, इसका सही answer, question number third, question number third का जो right answer है, option B, इसका सही answer है, question number four, question number four का जो right answer है, बो है आपका option A, इसका सही answer है, question number five, question number five का जो right answer है, option A, इसका सही answer है, next, फिर यहां पे दे रखा है, हमको यह आकरती दे रखने हैं, इसके समान जो भी similar आकरती को find करना है, तो question number 6 का जो right answer है, बो है आपका option A, इसका सही answer, question number 7 का जो right answer है, बो है आपका option C, इसका सही answer है, next, question number 8 का जो answer है यहां से, बो है आपका B option, इसका right answer है, question number 9 का जो right answer बनेगा, बो है आपका option B, इसका सही answer है, and question number 10 का जो right answer है, बो है आपका option A, इसका सही answer है, next, फिर यहां पर दे रखे आकरती यह आदा पार्ट है ना ब्लेंक दे रखा है उसके प्लेस पे कौन सा चित्र यहां से आएगा वो आपको फाइंड करना है कुश्चन नमब 11 का जो राइट आंसर बनेगा वो आपका उप्शन सी इसका सही आंसर कुश्चन नमब 12 का जो राइट आंसर है वो आपका उप्शन इसका सही आंसर है यहां पर next कुश्चन नमब 13 13 का जो राइट आंसर बनेगा वो आपका उप्शन इसका सही आंसर है कुश्चन नमब 14 14 का जो राइट आंसर आपका उप्शन इसका सही आंसर है Q15, 15 का जो right answer है, यहां से बोई आपका option C, इसका सही answer है Q16, आप यहां पर हमें, जिस प्रकार यह का first आकरती का second से संबन्द है उसी प्रकार, थाड़ आकरती का fourth से संबन्द किस प्रकार होगा वो बताना है Q16 का जो right answer बनेगा, बोई आपका option C, इसका सही answer है Q17, जो right answer है, आपका option B, इसका सही answer है, next Q18, 18 का जो right answer, option B, इसका सही answer है Q19, 19 का जो right answer, option C, इसका सही answer Q20, 20 का जो right answer है, option C, इसका सही answer, next तो यहां पर direction दे रखती है तो यह जो चित्र दे रखें, आपको इसके अनुसार ये next fourth number में चित्र कौन सा आएगा वो आपको बताना है जिस तरह first का सम्मंद second से उसी परका third का सम्मंद four से किस्प प्यार होगा तो question number 21 आपको दे रखा है 21 का जो right answer option D इसका सही answer है question number 22 22 का जो right answer है वो आपका option C इसका सही answer question number 23 23 का जो right answer है वो आपका option B इसका सही answer है question number 24 24 का जो ये option है वो इसका right answer है question number 25 25 का जो right answer option इसका सही answer है next फिर यहाँ पर यह आधी आकरती बनी हुए है आधी है ना blank है तो इसके place पर कौन से चित्र रख दें कि आकरती पूरी हो जाए तो यहाँ पर आपको question number 26 का जो right answer बनेगा वो है आपका option A इसका सही answer है question number 27 यहाँ पर दें रखा है और 27 का जो right answer बनने वाला है वो है आपका option D इसका सही answer है next question number 28 28 का जो right answer बनेगा वो है आपका option A इसका सही answer है next question number 29 29 का जो right answer बनेगा बोई आपको option D इसका सही answer है next question number 30 question number 30 का जो right answer बनेगा बोई आपको option A इसका सही answer है next यहाँ पे आपको तीन आकरती एक समान दी गई है एक आकरती थोड़ी बिनने है उस बिनना आकरती को आपको ढूंडना है question number question number 31 31 का जो यहाँ पर right answer बनने वाला है वह है आपका option B इसका सही answer है question number 32 32 का जो right answer option B इसका सही answer है question number 33 33 का जो right answer option D इसका सही answer है question number 34 34 का जो right answer option D इसका सही answer है question number 35 35 का जो right answer option B इसका सही answer next question number 36 यहाँ पर दे रखता है इसके similar आपको आखरती को find करना है तो इसके similar आकरती कौन सी है तो इसका जो right answer है question number 36 का बो है option A इसका सही answer question number 37 37 का जो right answer है बो है आपका option C इसका सही answer question number 38 38 का option C जो है इसका सही answer है next question number 39 39 का जो right answer option D इसका सही answer है next question number 40 40 का जो right answer है बो है आपका option D इसका सही answer next question number 41, 41 का जो यहां पे right answer बनने बाला है इस पिरकार A का सम्णद B से होगा, C का सम्णद D से तो इसका right answer बनने बाला है वो है आपको option C का सही answer है question number 42, 42 का जो right answer बनेगा वो है आपको option C का सही answer है Question number 43, 43 का Right Answer Option A इसका जो है na Right Answer is Question number 44, 44 का जो Right Answer Option D is का सही answer Question number 45, 45 का जो Right Answer Option D is का सही answer Next, फिर यहाँ पे दे रखें आपको चित्रो तो ये तूटे-फूटे चित्र है इन में कौनसा चित्र हम joint करते हैं, कि ये चित्र है न पूरा हो जाए तो इसका जो right answer है, वो है आपका option B, इसका सही answer है Question number 47 का जो right answer बनेगा, वो है आपका option A, इसका सही answer Question number 48 का जो right answer है, वो है आपका option A, इसका सही answer Question number 49, 49 का जो right answer यहांसे बनेगा, वो है आपका option A, इसका सही answer Question number 50, 50 का जो right answer है, option A, इसका सही answer है नेक्स्ट फर यहाँ पर आपका महत दे रखा है तो महत के questions option wise यहाँ पर कर लेंगे उसका solution जो है लाश्ट में देख लेंगे आप और आपके पास यह question आपको आ रहे हैं तो आप इनको solve करके answer बताते जाएंगा और नहीं आ रहे हैं तो इनको note करते जाएं question number 51, 16,813 को लिखा जाएगा तो इसका जो right answer है वो है आपका option C, इसका सही answer है question number 52, question number 52, एक कार पार्क में 14 पंक्ती है प्रतिक पंक्ती में 420 कारों के खड़े करने का इस्तान है पार्क में कुल कितने कारें खड़ी हो सकती है तो इसका जो right answer बनेगा वो है आपका 5880 इसका सही answer option है, question number 53, एक संक्या 50 से कम सास की गुड़ज और 3 के गुड़न खंड है वे संक्या क्या होगी, तो इसका जो right answer है वो है आपका option, भी इसका सही answer है 42 next, question number 54, 60 बन अपॉन में 10,000 को दसमला रूप में लिखा जा सकता है तो इसका जो right answer होगा, वो है आपका option 10 का सही answer next, question number 55, अमीता ने घोड़े का चित्र 11, 55 एम पर शुरू किया और 12, 5 पी एम पर पूरा कर लिया चित्र बनाने में उसे कितना अकुल समय लगा, तो इसका right answer होगी, 10 मिनट 10 मिनट इसका सही answer, question number 56, संक्या 24, 10, 56 में अंक का 5 के इस्तानी इमान फाइंड करना है यानि की place value, तो इसका जो right answer option C, 5, 10 में इसका जो इना right answer next, question number 57, चॉकलेट के दो ब्रांड 10 और 12 की पेकिंग में उपलब्द हैं यदि मुझे दोनों ब्रांडों की एक समान संग्या में चॉकलेट लेनी हो, तो पिरते एक ब्रांड के कम से कम कितने pack खरीदने चाहिए तो इसका right answer है, वह आपका option B, 10 की 6 पेक, 12 की 5 पेक, ये इसका सही answer है question number 58 यहाँ पे दे रखा है, आपको सरल करना है, 1, 1 by 24 minus का 1 plus 7 by 36 का right answer क्या बनेगा, तो इसका right answer 17 upon 72 जो है इसका right answer है question number 59, दो दसंबलब का गुडणफल, 14 दसंबलब, 8, 3, 7 है, यदि इसमें से 1, 4, 0, 1 है, तो दूसर दसंबलब क्या होगा, तो इसका right answer option B, 3 दसंबलब साथ इसका सही answer होगा question number 60, 60 का एक pattern दिया गया, इसको अध्यनकर अगला पद है न, बताना है, तो इसका right answer बनेगा, यहाँ से, बोई आपका option C, 55 into 55 इसका सही answer बनेगा question number 61, एक जिले की संग्या 20 लाख है, यदि पृति बर्ष जन संग्या में एक पृतिसत की ब्रद्धी हो, तो एक बर्ष के अंत में इस जिले की जन संग्या क्या होगी, तो इसका right answer बनेगा, बोई आपका option D, 20 लाख, 20,000 इसका सही answer है question number 62, एक रेडियो को 680 में बेचने पर एक लुकंदार को 120 रुपय का गाटा होता है, 120 का लाख कमाने के लिए रेडियो को कितने रुपय में बेचना चाहिए, तो इसका right answer है, बोई आपका option D, 980, इसका सही answer है question number 63, यहाँ पर दे रखा है आपको, 12 cm लंबी 6.5 cm चोड़ी हायत का 6 फल क्या होगा, तो इसका right answer है, बोई आपका option A, 78 बर्ग cm इसका सही answer question number 64, एक रुपय पांच की सिक्के का भार 9 ग्राम है, अनू के बैग में रुपय पांच की सिक्कों का कुल भार 9 किलो ग्राम है, बैग में कुल कितने सिक्के हैं, तो इसका right answer option C, 1000 इसका सही answer है question number 65, एक स्कूल में 26 कमरे हैं, और प्रितिक कमरे में 4 पौदे लगाए गई हैं, यदि एक पौदे में 2 कप पानी डाला जाता है, तो कुल कितने कप पानी सभी पौदों में पौदों के लिए हैं चाहिए, तो इसका right answer है, बोई आपका 208 का फिसका right answer, next, question number 66, 100 cm लंबे तार से एक आयत बनता है, इस आयत का अधिक्तम छित्वल क्या हो सकता है, तो इसका right answer है, बोई है आपका यहाँ पे, option C, 625 इसका सही answer, question number 67, around 60 cm एक किनारे वाले गणों से एक घनाब बनाता है, इस गनाब का छित्वल क्या होबा, तो इसक बोई है आपका यहाँ पे, option B, 60 घन सेंटीमीटर इसका सही answer है, फिर यहाँ पे question number 68 दे रखा है, यदि F को सिर्वे 45 के कौन पर clockwise जसां में तीन बार घुमाया जाए, तो कौन सा चित्र प्राप्त होगा, तो इसका right answer है, बोई है आपका option D, इसका सही answer, next, question number 69 इसका सही answer, next ब्यक्ति ने घर की मरम्मत के लिए 20,000 उदार लिए, जो 10% बार्सिक ब्याज पर दो वर्स में वापस करने है, और व्याज सहित, दो वर्स बाद उसने, जो रासी वापस की, बोई है, तो इसका right answer है, उप्सन सी, इसका सही answer है, 24,000, question number 70, एक स्कूल की लाइबरेली में विविन विसों पर उप्लब्द पुस्तकों का निमने ग्राप दिखाया गया है, और कितने विसों में 50 से अधिक पुस्तके हैं, यह बताना है आपको, तो इसका जो यहाँ पर right answer बनेगा, वह आपका option, 20, इसका सही answer, 3, question number 71, 20.08, 20.08, 20.08, प्लस का जो आपको, 20.008, प्लस 20.008, प्लस 20, का बराबर क्या आएगा, तो इसका right answer, option D, इसका सही answer, 80.088, इसका सही answer, question number 72, बारत अथा पंदा के सर्वनिष्ट गुरंद खंड है, तो इसका right answer यहाँ पर बनेगा, वह आपका option D, एक और तीन, इसका सही answer है, question number 73, तो यहाँ पर 73, 300, मिली धारता की कितनी बोतलें, एक बरतन, जिसमें, 2.85, मीटर तेल है, में से बढ़ी जा सकती है, तो इसका right answer है, option C, इसका सही answer, 9,500, इसका सही answer है, question number 74, 275.00, 0, 3 into में, 3.005 का लगवगमान क्या होगा, तो इसका right answer, option E, 825, इसका सही answer है, question number 75, एक ब्यक्ती ने एक पुरानी साइकल, 450, रुपए में खरी दी और उसकी मरम्मत पर, 50, रुपए बैकी है, यदि उसने पुरानी साइकल, 600, में बेची, तो उसका लाब प्रतिसत क्या हुआ, तो इसका right answer है, option C, इसका सही answer है, 20, इसका सही, next, तो यहाँ पर आपको अ एक मेला को कार से उतरते देखा, आपने पालतू जानवर के साथ आँगे बढ़कर, जब उस मेला ने दुकान की घंटी बजाई, तो जोहरी ने उसे, उसका के साथ अंदर आने दिया, एक घंटे वाद यह सकता मंद पड़ गई, और उस मेला ने बड़ी साबदारी से अप कुछ और दिखाने के लिए कहानी कहती रही, अंद में उसने ट्रे पांच को एक बार फिर दिखाने के लिए कहा, भीतर से जोहरी खुस हुगा कि उसे ट्रे में सबसे कीमती हीरे रखे थे, जब वे ट्रे को लाया, तो महला उत्ते जना में आगे बड़ी, और ट्रे पर कर गए, महला ने अफसोस जताया और जोहरी कतार द्रेश्टी से देखने लगा, महला ने गिरे हुए हीरे को उठाने में सायता की और इस बीच उसने अपने पर्स से एक बिस्कुट निकाला और कुट्य को खिला दिया, जब जोहरी आखरी हीरे को भी उठा चुका, तो उस उसे कोच ऐसा अनवा हुआ जिससे उसके दिल की धड़कन थम गई, उसका पांच केरेट का कीमती हीरा गायब था, उत्तेजित होकर उसने पूरे फर्स पर देखा तब सब ब्यर्द था, तब उसने उस महला को संदे की देश्टी से देखा और पुलिस बला ली, जोहरी ने आगरे किया कि उस बक्त महला की तलासी जें, उन्होंने बैसा ही किया पर उन्हें कुछ नहीं मिला, जोहरी समझ गया कि उक्त महला ने उसे ठग लिया है, आप इसके कुश्चन यहां पर दे रखे हैं, तो इनके कुश्चन को यहां पर करते हैं, जोहरी ने महला को अंदर आने में उसकता क्यों दिखाई तो इसका जो राइट आंसर बनेगा वह आपको ऑप्शन B क्योंकि उसने घंटी बजाई कुश्चन नमबर 77 उक्त अब तरड में टे 5 मेर्पूर क्यों है तो इसका जो राइट आंसर है इसमें चमचमाते ही देते इस वजह से कुश्चन नमबर 78 आप तरड में काउंटर सब्द का क्या अर्थ है तो इसका जो राइट आंसर है वह आपको उप्शन D एक लंबी सपार्ट सत है जिस पर रखकर चीज़ें बेची जाती है नेक्स्ट कुश्चन नमबर 79 पुलिस को बुलाया गया क्योंकि तो इसका जो राइट आंसर है एक पांच केरेट का हीरा कुट्ता खा गया था इसलिए कुश्चन नमबर 80 जब उसने महला को संदय की दस्टी से देखा इस रेखांकित पद का क्या आस है तो इसका जो राइट आंसर है वह आप सुन सी उसने ऐसी नजर से देखा कि जैसे महला ने कोई गलती की है नेक्स्ट फिर यहां पर आनुछे दे रखा है बर्स दो या साथ में धारत अरपपती देशों की बैवब में सामिल होने वाला ग्यारमा राष्ट बन गया हुए अपनी पीठ थप थपाने का आपसर था और परन्तु बिसे सग्यों का मानना था कि हमने अपने आपको कुछ जल्दी ही बताई दे दिये देश आज भी गरीब है बीमारी जाती और बर्ग भेद से और ऐसी अनेक बुराणियों से पीड़त है इसलिए हम सब के लिए लग्जा की बात है अब इसके कुछिन आंसर को करते हैं कुछिन नंबर इटी बन बस दो या साथ में कौन सी नंबर इटी टू जब लेखक कहता है कि हमने अपने आपको कुछ जल्दी ही बदाई दे दी उससे क्या आसे है तो इसका जो राइट आंसर है हमें तभी खुशी मनानी चाहिए जब देश में कोई गरीब ना हो कुछिन नंबर इटी थी लेखक द्वारा प्रियुक्त किन स सब्दों का अर्थ है तो इसका जो रिप्रिसंड़ता अनवव करना तो इसका जो राइट आंसर है बहारत खरफपतियों देसों के ऍलब में सांविल होने वाला 11 राष्ट बन गया है इसका सही अंसर है कुछिन नंबर इटी फोर लेखक के अनुसार भारत के लिए लज्ज सब्समाच को बढ़ाई दे रहा है तो इसका जो राय आनसर वह आपका option B, इसका सही answer है, बाल विवाए ऐक बुराई है, इसका सही answer है, B option. फिर यांपे यह रे एक और ऑनुषियत दे रखा है, तो इसको पूरा रीट कर रहे हैं और उसके बाद question को करेंगी. अफरीका में तेजी से फैर लई केले की दो बीमारी अलगए तीन करूड लोगों के लिए संकट बन रही हैं जो भुजन और आंधनी के लिए इस फल पर निर्वर हैं तेजी से फैर लई इस बीमारी को रोकने के लिए बैग्यानकोंने नीती निर्माताओं के साथ एक आपात बैटक की उन्होंने पाया की यह बीमारी आशाद्दे है और इसलिए उन्होंने ससक्त उपाई करने का परामर्स दिया ऐसे केले के बड़े बड़े खेतों की खुदाई करना और कीट नासकों को चड़का करना अथ्वा पौदे को जला देना उन्हें लगा कि यदि समय पर कदम ना उठाए गए तो यह बीमारी एक महमारी की बाती फैल जाएगी और नंबर प्रतिस फसल बरबाद हो जाएगी Q86 लेखक ने क्यों कहा कि केले की बीमारी लोगों के लिए संकट बन रही है तो इसका जो राइट आंसर है वह जल्दी ही फसल बरबाद कर देगी जो लोगों की भोजन और आबदनी का साधन है Q86 लेखक ने क्यों की ती तो इसका जो राइट आंसर आपसन है समस्या का समाधर ढूंदने के लिए Q86 विमारी की रोग थाम के लिए बैग्यानिक ने सुझाब दिया तो इसका जो राइट आंसर है वह आपको अफसन दी सभी प्रवाबित पौदों को जला दिया जाए और उन पर कीट ना सक छिड़का जाए Q89 महामारी का से होता है बहुत सीगर फैलने वाली रोग Q90 विम लेखित में से किस बाक्त में ससक्त सब्द का प्रियोग अप्तरड में प्रियोग तो बाके के अर्थ में हुगा है तो इसका जो राइट आंसर है वह आपको अफसन सी आग इतनी ससक्त थी कि देखते ही देखते सारा वाबन राख में बदल गया नेक्स्ट अब यहां से कुश्चन दे रखे हुने सही किरम में वरस्तित करना है तो बिद्यार में इसको वरस्तित करना हो कुश्चन नमबर 92 का जो यहां से राइट आंसर होने है उसकी मा घर पर नहीं थी और नीना को भूंक लगी थी और उसने अपने लिए चौकलेट खरी दी यह पास की दुकान पर गई तो इसका जो सही किरम है वह आपका वी ओप्सन भी ये डीसी सही अंसर है क्विश्चन नमबर 93 यहां पर गते रख cotton कि सही बिकल्प चुड़ना है Crashे गहर पर रहना चाहती थी क्योंकि तो इसका यहां पर असुद दी राख ह्गे इनका असुद भाग जो मा जो हैना कौन सा ह हो बताना है Q95 में जो है न 2nd part असुद्ध है Q96 में जो आपका part है वो C वाला part असुद्ध है Q97 में जो आपका C part है वो असुद्ध है Next फिर यहां पर फिलब दे रखें आपको मैं dot.saheqal को भारी मेनत करता हूँ Q99 वह दिन बर सोता है अथा रात..com करता है तो इसका जो राइट आंसर है Q90 दो है जो है ना इसका सही आंसर फिर यहां पर इसके आंसर दे रखें तो आंसर को note कर लेंगी अगर आपको इससे समयन कोई doubt आता है तो comment section में जरू बताएगा और आपकी केसी तैयार ही हो गई है वो भी आपको कमेंट सेक्शन में जरूरू बताना है फिर यह इसका सेलूशन यहां से दे रखा है तो इसको नोट करना हो तो नोट करते जाएंगे और देगना हो या समझना हो तो समझते भी जाएंगे कोई डाउट आता है तो कमेंट सेक्शन में जरू बताना आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने बैल आइकन को दमाई जिससे की वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके और दोस्तों के भी जाज ज़्यादा से है इसको नोट करते आएंगी अगर समझ नहीं आता है तो कमेंट सेक्शन में बता देना आपको फिर यहां से आपका सिस्टी से दे रखा है तो इसको नोट करते आईए आप और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक जरू करते हैं पिर यहां से नोट करते लिए इस तरह से यह आपका पूरा सॉलूशन हो चुका है और आपको वीडियो कैसा लागा कमेंट सेक्षिन में जरू बताइएगा अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करते हैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करते हैं बैल आइकन को दबाना ना भूलें जिससे की वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके और दोस्तों भी जाज़ादा सेथ जरू करें फिर मिलेंगे ऐसी इनकेश्टी वीडियो के साथ अभी के लिए जैहिंद फेंड्स जे हैं रस्वेंज से जित जुरस को वाचिंट।